क्या आप Delhi University के लिए एलिजिबल हो? मिनिमम मार्क्स बता दो भैया, हमें मिनिमम मार्क्स कितने चाहिए Delhi University में जाने के लिए? अरे मिनिमम मार्क्स जानने से पहले ये तो समझ लो आप Delhi University के अंदर एलिजिबल हो भी या नहीं हो। तो आज मैं आपके पास ऐसे पाँच केसेस लेके आया हूँ। अगर आप इन पाँच केसेस में से किसी में भी लाई करते हो तो आप Delhi University के कॉम्पिटिशन से सीधा बाहर हो यार, आप DU के लिए इस साल एलिजिबल नहीं हो। केस नंबर वन, अगर आपने सिर्फ एक लैंग्वेज और एक general test के अंदर एग्जाम दे दिया अपना सीबीटी का, कोई डोमेन नहीं दिया, इस केस में आप DU से बाहर हो। केस नंबर टू, अगर आपने एक लैंग्वेज दिया और एक डोमेन दिया, सिर्फ ये दोनों चीजें आपने दी तो आप DU के कंपटीशन से बाहर हो। केस नंबर थ्री, अगर आपने एक लैंग्वेज प्लस टू डोमेन्स दे दिए तब भी आप Delhi University के कंपटीशन से बाहर हो। केस नंबर फोर, अगर आपने सिर्फ लैंग्वेज दे दी तब भी आप सिर्फ मतलब आप बोलो कि मैंने तो सिर्फ लैंग्वेज दे दी या मैंने सिर्फ एक डोमेन दिया है, उस केस में भी आप Delhi University के कंपटीशन से बाहर हो। Case number five most important, मान लो कोई साइंस का स्टूडेंट है, उसने साइंस का एक भी डोमेन नहीं दिया जो उसके पास class 12th में था। कोई पीसीएम का स्टूडेंट है, उसने हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, सोशियोलॉजी दे दी बस, और एक लैंग्वेज दे दी, एक जीटी दे दी, तब भी वो रिजेक्ट हो जाएगा।